हेलो एवरीवन, मैं हूं kiran shahppuri और ये है आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। ये 24 जनवरी से लेकर 30 जनवरी तक की आपकी Tarot रीडिंग्स हैं, Tarot प्रेडिक्शंस हैं। और सबसे पहले अगर अभी तक आपने इस चैनल को नहीं सब्सक्राइब किया तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। इसके साथ साथ अगर आप डेली Tarot रीडिंग में इंटरेस्टेड हैं तो आप मेरा इंस्टा पेज भी विजिट कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और दूसरी बात, इस रीडिंग को आप किसी भी साइन के हिसाब से देख सकते हैं। Sun sign, moon sign, ascendant या फिर नाम के हिसाब से भी राशियां होती हैं, उसके अकॉर्डिंग भी आप इस रीडिंग को देख सकते हैं। और अगर आप मुझसे पूछेंगे तो मैं आपको यही कहूँगी कि जिस साइन को आप अभी तक फॉलो करते आ रहे हैं या फिर जिस साइन के हिसाब से आप अभी तक अपनी रीडिंग्स को देखते आ रहे हैं, सुनते आ रहे हैं, आप उसी साइन को फॉलो करें। तो चलिए जी शुरू करते हैं कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल।
चलिए Scorpios, आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड्स हैं page of voices and the dream. और देखिए ये कार्ड्स कहते हैं कि इस वीक इन जनरल या फिर स्पेसिफिकली आपके प्रोफेशनल फ्रंट में किसी चीज़ को लेकर एक माइनर इरिटेशन, एक माइनर फ्रस्ट्रेशन आप महसूस कर सकते हैं। और देखिए ये जनरल रीडिंग है तो इस फ्रस्ट्रेशन, इस इरिटेशन के रीज़न सबके लिए डिफ़र कर सकते हैं, क्योंकि पेजेस Tarot में मैसेजेस होते हैं। तो कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि कोई मैसेज, कोई फ़ोन कॉल, कोई ईमेल, कोई न्यूज़ आपको थोड़ा सा बॉदर कर रही है। कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि या तो Scorpios आपकी बहुत इमेच्योर एनर्जीज़ हैं या फिर आपके आसपास कोई इंसान है जिनकी बहुत इमेच्योर एनर्जीज़ हैं और इसी वजह से एक इरिटेशन, एक फ्रस्ट्रेशन आप महसूस कर रहे हैं। और देखिए पेज ऑफ वॉइसेस के नीचे the dream का भी कार्ड है और ये कार्ड कहता है कि कोई विश, कोई डिज़ायर आपकी है जिसको आप मैनिफेस्ट करना चाह रहे हैं, आप रियलिटी में कन्वर्ट करना चाह रहे हैं। और इस वीक कहीं आपको डाउट आ रहा है कि पता नहीं ये ड्रीम आपकी पूरी होगी भी या नहीं होगी, पता नहीं कभी भी लाइफ में आप इसको मैनिफेस्ट कर भी पाएंगे या नहीं, और इसी ख्याल की वजह से भी एक इरिटेशन, एक फ्रस्ट्रेशन आप महसूस कर रहे हैं। और देखिए Scorpios, अगर यही रीज़न है तो यहाँ पर मैं आपको बताऊं कि आप विजन तो क्रिएट कर रहे हैं, आप ख्वाब तो देख रहे हैं, लेकिन कहीं प्रैक्टिकल रियलिस्टिक मेजर्स मिसिंग हैं उसको रियलिटी में कन्वर्ट करने के लिए। और इस चीज़ पे अगर आप थोड़ी सी भी अटेंशन देंगे, या मैं कह सकती हूँ कि इस चीज़ को आप चेक करके करेक्ट करेंगे, तो डेफिनेटली आप उस सपने को भी पूरा कर पाएंगे। तो इस चीज़ का आप ख्याल रखें।
और देखिए पेज ऑफ वॉइसेस के कार्ड को आप जैसे कि देख पा रहे हैं, ये जो फिगर है इन्होंने चश्मा पहना हुआ है और इनकी आईज़ भी बहुत ऐसे किसी चीज़ को जानने के लिए क्यूरियस हैं, किसी चीज़ के बारे में स्पाई कर रही हैं, जासूसी कर रही हैं और कुछ ऐसा भी कुछ Scorpios के लिए किसी लेवल पे इस वीक रहता हुआ दिख रहा है। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड्स हैं four of materials and playfulness. और देखिए सबसे पहली बात, दोनों ही पेजेस के कार्ड्स हैं, तो इस वीक कोई भी बड़ा डिसीजन, कोई भी बड़ी चॉइस अगर आपको लेनी पड़े तो जो भी एक्सपीरियंशियल इंसान आपकी लाइफ में हैं आप उनसे ज़रूर डिस्कस कर लें, आप उनसे ज़रूर बात कर लें। किसी भी चीज़ को लेकर इम्पल्सिव ना हो, जल्दबाजी ना करें। एंड देखिए सरफेस लेवल के लिए फोर ऑफ मटेरियल्स के कार्ड को देखें तो ये कार्ड जहां एक तरफ स्टेबिलिटी की बात करता है, सिक्योरिटी की बात करता है, वहीं दूसरी तरफ किसी चीज़ को लेकर बहुत एक अटैचमेंट महसूस करने की बात करता है, टाइटली होल्ड ऑन करने की बात करता है, क्लिंग करने की बात करता है। और देखिए फिर से मैं कहूँगी कि ये जनरल रीडिंग है तो थोड़ा-थोड़ा सबके लिए डिफ़र कर सकता है। कुछ के लिए कोई इंसान हो सकता है, कुछ के लिए कोई जगह हो सकती है, कोई रिलेशनशिप हो सकता है, कुछ के लिए कोई थॉट, कोई बिलीफ सिस्टम हो सकता है। फिर से देखिए सबके लिए डिफरेंट चीज़ें हो सकती हैं जिनको आप बहुत टाइटली होल्ड ऑन कर रहे हैं और इसी वजह से या अदरवाइज़ भी आपकी इमेच्योर एनर्जीज रह रही हैं। आप ओवर एंथुजियास्टिक, ओवर एक्साइटेड हो रहे हैं, बहुत ही केयर फ्री हो रहे हैं। तो देखिए Scorpio, केयर फ्री होना बहुत अच्छी बात होती है, लेकिन इन द प्रोसेस हमें केयरलेस नहीं होना चाहिए। इनोसेंटली you know चीज़ों को डील करना या फिर चाइल्डिश एनर्जीज रखना बहुत अच्छी बात होती है, लेकिन इन द प्रोसेस अगर हम इमेच्योर हो रहे हैं तो हमें ज़रूर चेक करके करेक्ट करना चाहिए। और देखिए ओवरऑल ही थोड़ा सा पॉज करके अपने आप से इस वीक आप ज़रूर पूछें कि ये जो भी होल्डिंग ऑन वाली एनर्जीज़ हैं ये क्या आपको सर्व कर रही हैं, आपको बेटर फील करा रही हैं। अगर ऐसा है तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन अगर इसी पॉजिटिव रिजिड एनर्जीज़ की वजह से आप परेशान हो रहे हैं तो बहुत इंपॉर्टेंट है कि इस वीक एक बैलेंस इन्हीं एनर्जीज़ में आप ज़रूर लेकर आएँ। एंड गाइडेंस से आप लोगों के लिए को क्रिएट का कार्ड है। और देखिए इस कार्ड का बहुत ही सिंपल मतलब है कि हम सब लोगों के पास बहुत ज़बरदस्त पोटेंशियल है, पावर है, जो भी हम चाहते हैं उसको क्रिएट करने के लिए। और आपके लिए देखिए फोर ऑफ मटेरियल्स का कार्ड कहीं किसी लेवल पे किसी तरीके की एक इनसिक्योरिटी की भी बात करता है। और देखिए इनसिक्योरिटी तभी होती है जब हमें अपनी पोटेंशियल पे डाउट होता है या फिर हमें लगता है कि पता नहीं इस चीज़ को हम अचीव कर पाएंगे या नहीं कर पाएंगे। और देखिए प्रोफेशनल फ्रंट के लिए भी ड्रीम्स के ऊपर कहीं पेज ऑफ वॉइसेस का कार्ड है। तो देखिए नटशल में दोनों ही फ्रंट्स के लिए आप लोगों के लिए मैसेज है कि आप अपने रिसोर्सेज, अपनी कैपेबिलिटीज़, अपनी पोटेंशियल पे कंप्लीट ट्रस्ट करें और अगर ऐसा आप करेंगे तो जो आप चाहते हैं उसको आप अपनी लाइफ में क्रिएट कर पाएंगे। और देखिए एक और चीज़ की चेकिंग इस वीक कर लें आप कि जो भी आपकी डिज़ायर्स हैं, जो भी आपकी विशेज़ हैं, आपके थॉट्स, आपके बिहेवियर उनके साथ अलाइन हैं या नहीं हैं। क्योंकि देखिए बहुत बड़ा मसला हमारी लाइफ का यही है कि हम चाहते कुछ और हैं, हम सोचते कुछ और हैं, हम करते कुछ और हैं और इसीलिए हमारी लाइफ में होता भी कुछ और है। देखिए अगर आपको लखनऊ जाना है और आप चंडीगढ़ की ट्रेन में बैठेंगे तो जाहिर सी बात है आप चंडीगढ़ ही पहुंचेंगे। अगर आपको लखनऊ जाना है यानी कि ये आपकी डिज़ायर है तो बहुत इंपॉर्टेंट है कि आप लखनऊ की ही ट्रेन में बैठें। तो फिर से देखिए इस चीज़ की चेकिंग आप करेंगे तो चीज़ों को बहुत बेटर आप कर पाएंगे। एंड Astrology से आप लोगों के लिए वर्गो का कार्ड है और इसके हिसाब से ग्रीन कलर इस वीक आप लोगों के लिए लकी रह सकता है एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा वेडनेसडे। तो ये था Scorpio आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए।